दोस्तों, वैदिक ज्योतिष में शुक्र ग्रह को सुख, संपदा और ऐश्वर्य का कारक माना जाता है। शुक्र ग्रह को वृष और तुला राशि का स्वामी माना गया है। जिन जातकों की कुंडली में शुक्र मजबूत भाव में बैठे होते हैं, उन्हें सभी तरह की सुख, समृद्धि और ऐशो आराम की सुविधा उनके जीवन में प्राप्त होती है। शुक्र ग्रह के कुंडली में उच्च स्थिति में होने पर व्यक्ति को शारीरिक और मानसिक रूप से कष्ट नहीं झेलने पड़ते, लेकिन जब वही शुक्र कमजोर हो जाता है तो दाम्पत्य जीवन सफल नहीं होता। त्वचा समेत कई प्रकार के रोग हो जाते हैं। किसी भी तरह का कार्य आपका सिद्ध नहीं हो पाता। शारीरिक और मानसिक रूप से भी आप बहुत परेशान हो जाते हैं। बताया जाता है कि कोई भी ग्रह जब कमजोर या मजबूत होता है तो उसके संकेत मिलते हैं। यदि आपका शुक्र कमजोर है तो आपके जीवन में होने वाली घटनाएं उसका संकेत देती हैं। आइए जानते हैं कमजोर शुक्र की क्या है निशानियां। नंबर एक, यदि आप विवाहित हैं तो शुक्र कमजोर होने से आपका दाम्पत्य जीवन सुखी नहीं रहता। विवाह के बाद भी व्यक्ति के दूसरी महिलाओं से संबंध हो सकते हैं। नंबर दो, शुक्र के कमजोर होने से व्यक्ति को संतान का सुख नहीं मिल पाता क्योंकि उसे वीर्य दोष हो सकता है। नंबर तीन, कमजोर शुक्र वाले जातकों की लव लाइफ सफल नहीं हो पाती, उनको बार बार विश्वासघात का सामना करना पड़ सकता है। नंबर चार, यदि आपको स्किन से जुड़ी समस्याएं हैं तो आपका शुक्र कमजोर है। इसके अलावा आंख, पेशाब, आंत, पैर, किडनी या शुगर जैसी जुड़ी बीमारियां हो सकती हैं। इसी के साथ नंबर पाँच, जिनका शुक्र कमजोर होता है उनके पास धन, सुख सुविधाओं का अभाव रहता है, आत्मविश्वास कमजोर होता है, यश और कीर्ति प्राप्त नहीं होती है। अब तक दोस्तों हमने आपके जीवन में चल रही परेशानियों का कारण जान लिया कि आपके जीवन की परेशानियों की वजह शुक्र ग्रह का कमजोर होना है। अब ऐसे में बात करते हैं कुछ अचूक उपायों की जिन्हें कर लेने से आपके जीवन की तमाम तरह की परेशानियां दूर हो जाएगी, शुक्र ग्रह बलवान हो जाएगा, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी मिल जाएगा। तो हम आपको बताएंगे लहसुन के कुछ चमत्कारी उपाय जिनको करने से जीवन की हर जरूरत पूरी हो सकती है। लहसुन खाने में स्वाद बढ़ाने का काम करता है। आयुर्वेद में इसे एक गुणकारी औषधि माना जाता है। हालांकि इसके फायदे बस यहीं तक सीमित नहीं हैं। ज्योतिष शास्त्र में लहसुन को टोटकों के रूप में भी उपयोग किया जाता है। लहसुन के टोटके सोई किस्मत को जगाने का काम करते हैं। दोस्तों, लहसुन तांत्रिक गुणों में सबसे उत्तम मानी जाती है। आयुर्वेदिक भाषा में देखा जाए तो लहसुन अपने दम पर कई तरीके के रोगों को जड़ से खत्म कर सकती है। दोस्तों, अगर आप लहसुन के सही तरीके से उपाय करते हैं, माता लक्ष्मी जी के सामने प्रार्थना करते हैं, तो मान के चलिए माता लक्ष्मी जी को आपको आशीर्वाद देना तय है। सरल भाषा में समझ लीजिए दोस्तों, अगर आप माता लक्ष्मी जी के सामने सही तरीके की साधना करेंगे तो माता लक्ष्मी जी तुरंत आपको आशीर्वाद दे देंगी। दोस्तों, धन दौलत की वर्षा खुद माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर करेंगी। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिले तो आपको माँ लक्ष्मी जी को सीधा प्रसन्न करना होगा। दोस्तों, आपके जीवन में कभी भी आपको परेशानी नहीं दिखाई देगी। ध्यान से सुनिएगा, इस बातों को हम आपको जो बताने जा रहे हैं वो चीज़ आपके जो रसोई घर में होती है उससे संबंधित ही है। जी हाँ दोस्तों, आपने देखा होगा आपके रसोई घर में काफ़ी सामान होता है जिनका सही तरीके से अगर आप उपाय करें तो काफ़ी लाभ आपको आपके जीवन में मिल सकता है। तो दोस्तों, आपके घर में लहसुन तो ज़रूर होगा। आप अगर अपने किचन में जाएंगे तो आपको वहाँ पर लहसुन ज़रूर दिखाई देगा। इसी प्रकार से दोस्तों बता दें कि जितनी भी चीज़ें होती हैं वो किसी न किसी भगवान को समर्पित होती हैं। इसी प्रकार से जो हल्दी होती है वो भगवान विष्णु जी को अर्पित की जाती है। दूसरी तरफ देखा जाए तो सरसों का तेल भगवान शनिदेव जी महाराज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और वहीं हम बता दें कि जो लहसुन होता है उसका उपयोग माता लक्ष्मी जी की साधना के लिए किया जाता है। देखिए दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिएगा, माता लक्ष्मी जी एक ऐसी देवी हैं जिनके सामने हल्की सी साधना अगर कोई व्यक्ति कर देता है तो माता लक्ष्मी जी तुरंत उस व्यक्ति पर प्रसन्न हो जाती हैं। और सही साधना अगर आपने सिद्ध कर दी तो माता लक्ष्मी जी के माध्यम से दोस्तों आपके जीवन में चल रही समस्याओं का हमेशा हमेशा के लिए अंत हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपके जीवन में समस्या चल रही है और आप माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, वो भी लहसुन के माध्यम से, और आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी भी धन की कमी ना हो, तो इस वीडियो को बिना भगाए लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बता ही दिया कि लहसुन में इतनी क्षमता होती है कि अगर आपके घर पर किसी व्यक्ति ने काला जादू या तांत्रिक विद्या करवा रखी है, वो चाहता है कि आपके घर में हमेशा समस्या बनी रहे, तो लहसुन के माध्यम से आपके ऊपर जो काला जादू कराया गया है वो पूर्णतः खत्म हो जाएगा। अब देखा जाए तो जीवन की सुख सुविधाओं को पूरा करने के लिए धन की आवश्यकता तो होती ही है। धनवान बनने के लिए हर कोई दिन रात मेहनत करता है। मन के अनुरूप परिणाम ना मिल पाने के कारण निराशा का सामना करना पड़ता है, या फिर धन आता तो है लेकिन पास में रुक नहीं पाता। यदि आपको भी धन प्राप्त करने के लिए मुश्किलों से गुजरना पड़ रहा है तो आप ये उपाय ज़रूर करें जो हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले उपाय जो करना है वो ये करना है कि शाम के वक्त आपको सात बजे के करीब और सूर्यास्त के बाद अपने घर पर माता लक्ष्मी जी को आपने फोटो जो रखी हुई है, जो चित्र आपने अपने घर पर रखा हुआ है, उसके सामने बैठकर एक घी का दीपक जलाना है। बहुत ध्यान दीजिएगा, जो घी का दीपक होना चाहिए एक लाल कपड़े के ऊपर आपको जलाना है और उसी दीपक के पास आपको लहसुन पकड़कर माता लक्ष्मी जी के चरणों को छुआना है। दोस्तों, जैसा कि आप माता लक्ष्मी जी के चरणों को उस लहसुन को छुआएंगे, आपको वहां पर एक बीज मंत्र का जाप करना है। दोस्तों, ये जो बीज मंत्र होगा ये पूरा आपका उपाय करेगा और ये बीज मंत्र अगर आप पूरे तरीके से वहां पर पढ़ लेते हैं तो आपके सभी कार्य सिद्ध हो जाएंगे। तो दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, केवल जो लहसुन होता है आपको घी के दिए के पास उसको रखना है लाल कपड़े के ऊपर, और वहां पर माँ लक्ष्मी जी और सरस्वती की आपको दो फोटो रखनी है। उस घी के दीपक से आपको आरती उतार लेनी है माँ लक्ष्मी की और माँ सरस्वती की। उसके बाद आपको जो लहसुन मैंने बताया है उसे पकड़कर आपको उनके पैरों पर छुआना है और एक बीज मंत्र का प्रयोग करना है। ये बीज मंत्र ध्यान से सुनिएगा, ये माता लक्ष्मी और माता सरस्वती दोनों के लिए ही है। जय जय हे भगवती सुर भारती तव चरणों प्रणमामि नादत वमय जय वागीश्वरी शरणम ते गच्छामि। दोस्तों, जैसे ही ये मंत्र आप पूरा कर देंगे उसके बाद जो लहसुन है उसको आपको उठाकर एक ऐसी जगह रख देना है जहां पर आप पैसा रखते हैं। जैसे कि आप कोई अलमारी में पैसा रखते हैं तो वहां पर रख देना है, या फिर अगर आप जॉब में जाते हैं, नौकरी में जाते हैं, तो ये जो लहसुन है वो आपको अपने पर्स में रखना है और प्रत्येक दिन ये आपको अपने पर्स में रखे रखना है। जैसे ही ये पुराना हो जाएगा तो आपको यही प्रक्रिया अपनाकर अपने जीवन में पैसों की वृद्धि करनी है। हम आपसे वादा करते हैं कि आपके जीवन में चल रही समस्या समाप्त हो जाएगी और आपको धन की प्राप्ति भी होगी। दोस्तों, इसी प्रकार से देखा गया है कि सुख, समृद्धि, स्नेह, प्यार, धन दौलत की प्राप्ति करने के लिए तांत्रिक लोग जो होते हैं वो लहसुन का ही प्रयोग करते हैं। आपको बता दें कि अगर आपके जीवन में परेशानी है, कष्ट है, आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, परंतु आपको उसका फल नहीं मिल पा रहा है, आप घर पर आते हैं, रोज़ लड़ाई झगड़ा लगा रहता है, तो मान के चलिए आप मेहनत जहां भी कर रहे हैं या फिर करने जा रहे हैं वहां आपका निरादर होता है, आपको इज्जत नहीं मिलती है, तो ये मान के चलिए आपके जो ग्रह हैं वो आपका साथ नहीं दे रहे हैं, अर्थात आपके जो तारे हैं आपका साथ छोड़ चुके हैं। लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। आपको जो उपाय इस वीडियो में बताए गए हैं या बताएंगे वो ऐसे उपाय हैं जिनमें आपका एक पैसा भी खर्च नहीं लगेगा, परंतु उन उपायों को करने के बाद मान के चलिए माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको अवश्य मिल जाएगा। दोस्तों, बड़े-बड़े वैज्ञानिक हो चाहे बड़े-बड़े ज्योतिष, हर किसी ने यही बताया है कि लहसुन एक ऐसी औषधि है जो लोगों के जीवन में कई तरीके की समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर सकती है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आपको बताना चाहेंगे कि ये कोई टोटका नहीं बल्कि ये साधारण से उपाय हैं जिन्हें करने से आपको अपनी परेशानियों से, मुश्किलों से निजात मिल जाएगी। एक ऐसा उपाय जो आपके जीवन में गरीबी, दरिद्रता, परेशानियां हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। दूसरे तरीके से देखा जाए तो माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिलेगा, आपके जीवन में पैसों की कमी जो है वो नहीं रहेगी और आप जो चाहेंगे वो आपको अवश्य ही मिलेगा। दोस्तों, एक बात समझ लीजिएगा आप लोग, कभी भी आप किसी पंडित को पकड़ते हैं, एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, किसी भी ब्राह्मण के पास जाते हैं और उनसे पूजा करवाते हैं, मतलब आप अपने अच्छे के लिए पूजा करवाते हैं, उसका सीधा लाभ आपको नहीं मिलता। लेकिन आप अगर ये उपाय खुद करते हैं, अपने हाथों से करते हैं, तो इसका सीधा लाभ आपको मिलेगा, आपके जीवन में चल रही समस्याएं खत्म हो जाएंगी। तो दोस्तों, आपको करना क्या है मैं आपको बता देती हूँ। माता लक्ष्मी जी को खुश करने के लिए केवल और केवल आपको जो करना है, आपको बहुत ध्यान से सुनना है। इस उपाय को लगातार चार शुक्रवार अगर आप कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिल जाता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर आपको कौन सा उपाय करना है, किस तरीके से करना है। देखिए दोस्तों, नंबर एक, सप्ताह के प्रत्येक शुक्रवार को व्रत रखें और सफ़ेद वस्तु जैसे कि दूध, मोती, दही, चीनी, आटा और दूध, घी आदि का दान करें। नंबर दो, शुन शुक्राय नमः या शुन शुक्राय नमः का कम से कम 108 बार जाप करें। नंबर तीन, गाय को रोज सुबह रोटी खिलाएं। नंबर चार, कभी भी महिलाओं का अपमान न करें। तो इसी के साथ बढ़ते हैं आगे वीडियो में और आपको बताते हैं कि अगर कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत हो तो जातकों पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों, नंबर एक, जिन जातकों की कुंडली में शुक्र ग्रह का प्रभाव सकारात्मक रहता है यानी शुक्र ग्रह बली होते हैं, वो बहुत ही सुंदर और आकर्षक होते हैं। नंबर दो, शुक्र ग्रह के कुंडली में मजबूत होने पर व्यक्ति का आत्मविश्वास ऊंचा होता है और वो सभी लोगों में काफी लोकप्रिय होता है। नंबर तीन, ऐसे जातक समाज में काफी ख्याति और मान सम्मान प्राप्त करते हैं। नंबर चार, जब भौतिक सुखों में वृद्धि होने लगे तो ये शुक्र के शुभ संकेत हैं। नंबर पाँच, व्यक्ति को किसी कार्य में अचानक से लगातार सफलताएं मिलने प्रारंभ होने लगती हैं तो समझे कि आपका शुक्र मजबूत है। नंबर छः, जब व्यक्ति के जीवन में सुख सुविधाओं और मान सम्मान में वृद्धि होने लगे तो कुंडली में शुक्र मजबूत होता है। नंबर सात, कुंडली में शुक्र ग्रह के मजबूत होने पर व्यक्ति कला और मनोरंजन के क्षेत्र में सफलताएं प्राप्त करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि घर के वास्तु दोष को आखिर कैसे दूर किया जाए। घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए आवश्यक है कि चीज़ों को व्यवस्थित रखा जाए। घर में रहने वाले लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहे, इसके लिए तमाम तरह के उपाय अपनाए जाते हैं। धन, वैभव और संपन्नता के लिए घर की साफ सफाई आवश्यक है। घर की नकारात्मक शक्तियों को दूर करने के लिए घर में चीज़ों को व्यवस्थित रखना होगा। घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए कुछ विशेष उपाय भी किए जाते हैं। चलिए आपको उन विशेष उपायों के बारे में विस्तार से बताती हूँ जो कि घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए किए जाते हैं। नंबर एक, अपने घर में नकारात्मक ऊर्जा का एहसास होने पर घर के दक्षिण पूर्व दिशा में मिट्टी के बर्तन में पानी भरकर रखने से घर की नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाएंगी। घर में नमक और फिटकरी डालकर पोछा लगाने से घर की नकारात्मक शक्तियां नष्ट हो जाती हैं। नंबर दो, Vastushastra के अनुसार घर साफ सुथरा और रोशनी से भरपूर होना चाहिए। घर में सकारात्मक ऊर्जा के संचार के लिए घर के वायव्य कोण पर दीपक जलाकर रखना चाहिए। नंबर तीन, घर के मुख्य द्वार पर रौली और चंदन से स्वास्तिक का चिन्ह बना दिया जाए तो उस घर से वास्तु दोष दूर हो जाता है। हिंदू धर्म में स्वास्तिक का निशान सभी पूजा पाठ और धार्मिक अनुष्ठानों में किया जाता है। जिस घर में स्वास्तिक का निशान मुख्य द्वार पर बनाया जाता है उस घर में लक्ष्मी प्रवेश करती हैं। नंबर चार, घर के मुख्य द्वार पर दोनों ओर घी के दीपक रखने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। अगर घर के मुख्य द्वार पर एक लोटे में पानी रखें और सुबह पानी को घर से बाहर फेंक दें तो इससे घर परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार आता है। नंबर पाँच, घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए घर के दक्षिण पश्चिम की दिशा में दीपक जलाने से लाभ प्राप्त होता है। लोगों का स्वास्थ्य उत्तम रहे इसके लिए घर को वास्तु दोष से मुक्त होना चाहिए। इसी के साथ माता लक्ष्मी को धन, संपत्ति और वैभव की देवी कहा जाता है।
लक्ष्मी माँ की कृपा से लोगों को जीवन में सुख, शांति और समृद्धि प्राप्त होती है। शुक्रवार का दिन धन की देवी लक्ष्मी जी को समर्पित है। इस दिन व्रत रखने और विधि पूर्वक पूजा करने से पुण्य प्राप्त होता है। बता दें कि माता नारायणी जिस पर प्रसन्न हो जाती हैं, उसका जीवन आराम, मान सम्मान और ऐश्वर्य से भर जाता है और सुख की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं माता लक्ष्मी को खुश करने के उपायों के बारे में। दोस्तों, नंबर एक, शुक्रवार के दिन सुबह उठते ही माँ लक्ष्मी को नमन कर, स्नान कर, स्वच्छ सफेद या गुलाबी वस्त्र धारण करें। इसके बाद श्री यंत्र व माँ लक्ष्मी के चित्र के सामने खड़े होकर श्री सूक्त का पाठ करें। कमल का पुष्प माँ लक्ष्मी को अर्पित करना लाभकारी साबित होगा। नंबर दो, जब भी घर में किसी भी खास काम से आप निकलें तो निकलने से पहले थोड़ा मीठा दही खाकर निकलें, इससे माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। नंबर तीन, अगर आपके काम में अवरोध आ रहा है तो शुक्रवार के दिन काली चींटियों को चीनी डालें। नंबर चार, शंख, कौड़ी, कमल, मखाना, बताशा, ये सब महालक्ष्मी को विशेष प्रिय है। शुक्रवार के दिन मंदिर में जाकर माता को अर्पित करें। अगर पति पत्नी में तनाव रहता है तो शुक्रवार के दिन अपने शयन कक्ष में प्रेमी पक्षी जोड़े की तस्वीर लगाएँ। अब हम आपको और एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं जिसे अगर आप ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार धनिये का वो उपाय ये साल खत्म होने से पहले उस दिन पर सही मुहूर्त पर कर लेते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, ये छोटा सा उपाय आपके जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकता है। और इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि कैसे इस साल में माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन की वृद्धि होगी, आपके जीवन में चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इस उपाय को करने के बाद अभी तक जो आपका बंद पड़ा व्यापार था वो अचानक से चल पड़ेगा। आप खुद देखेंगे कि आपके जीवन में जो धन का आगमन होगा वो बहुत ही ज़्यादा होगा और धन रुकेगा भी और आपके पैसों की किल्लत हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो देखिए, अब मान के चलिए कि आपके जीवन में धन आना ही बंद हो गया है। आपके जीवन में जो धन आता है वो रुकता ही नहीं है। आपके जीवन में बेफिजूल खर्चे बढ़ते चले जा रहे हैं। दोस्तों, इसकी मुख्य वजह है शास्त्रों के अनुसार ये होती है कि आपका शुक्र ग्रह बहुत कमज़ोर है। जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह कमज़ोर होता है उस व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन टिक ही नहीं सकता, क्योंकि जो शुक्र ग्रह होता है वो धन दौलत संपदा का ग्रह होता है और इस ग्रह का जो नियंत्रण होता है वो माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है और धनिया जो होती है वो शुक्र ग्रह का कारक मानी जाती है। तो आपको शुक्रवार की शाम को एक छोटा सा उपाय करना होगा, क्योंकि बृहस्पतिवार का दिन और शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी की पूजा के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्तम दिन माना जाता है। इन दोनों दिनों में से किसी भी दिन आपको सूर्यास्त के बाद अच्छी तरीके से नहा लेना है, लाल कपड़े पहनने हैं और माता लक्ष्मी जी को लाल रंग बहुत प्रिय है। आपको एक लाल कपड़ा लेना है, उसमें एक मुट्ठी धनिया रख देना है और आपके घर के पूजा घर पर जाना है, जहाँ भी माता लक्ष्मी जी की कला या चित्र रखा होगा। सबसे पहले माता लक्ष्मी जी की प्रतिमा के सामने आपको एक घी का दीपक जला देना है। लाल कपड़ा जिस पर आपने एक मुट्ठी धनिया रखा है, इसको अपने हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का आपको 11 बार जाप करना है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, ओम महालक्ष्मी नमः। बस अब आपको इस कपड़े की एक पोटली बनानी है। ध्यान रखिएगा, पोटली बनाते वक्त मौली धागे का इस्तेमाल कीजिएगा। इस पोटली को अपने उस कमरे में रख लीजिए जिस कमरे में आप ज़्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ ये उपाय आपको करना है और आपके पैसों की किल्लत दोस्तों दूर हो जाएगी, धन टिकेगा, आप माला माल हो जाएंगे। जो भी फिजूल खर्चे हैं वो सब बंद होने वाले हैं मात्र इस उपाय से। तो आप इस उपाय को ज़रूर करें। तो इसी के साथ आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी प्रकार की जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी प्रकार की videos की अपडेट आपको मिलती रहे। जल्दी मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए जय माँ लक्ष्मी।